देखिए अब हम लोग पढ़ेंगे पाइथागोरिय ट्रिक, ठीक है। इसको बोला जाता है पाइथागोरस त्रिक। पाइथागोरस बोलिए चाहे पाइथागोरीय बोलिए, दोनों शब्द अलग अलग है लेकिन दोनों का अर्थ एक ही होता है, ठीक है। तो पाइथागोरस त्रिक क्या होते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। इसको इंग्लिश में देखिए बोलते हैं Pythagoras Triplet, ठीक है। तो पहले इसका परिभाषा देखिए। वे तीन संख्याएं जिनमें किन्हीं दो संख्याओं के वर्गों का योग तीसरी संख्या के वर्ग के बराबर हो तो वे संख्याएं पाइथागोरस त्रिक कहलाते हैं, ठीक है। या इसका एक और परिभाषा देखिए, अगर ये आप नहीं समझ रहे हैं तो शायद इसको समझ जाएंगे। देखिए, तीन ऐसी प्राकृत संख्या एक्स वाई जेड मिलती है ताकि एक्स का वर्ग प्लस वाई का वर्ग, इसका योगफल, ये दोनों का योगफल जेड का वर्ग के बराबर हो, या वाई का वर्ग प्लस एक्स का वर्ग, इसका योगफल जेड स्क्वायर का बराबर हो, जहां एक्स वाई इसका जो मान है जेड से छोटा होना चाहिए, एक्स वाई का मान जेड से छोटा होना चाहिए। तो एक्स वाई जेड को पाइथागोरीय ट्रिक या Pythagoras Trick कहते हैं। तो देखिए ये जो लिखा हुआ है इसका मतलब क्या हुआ, इसको एक हम उदाहरण देकर के समझाते हैं। यहाँ देखिए तीन चार पाँच, ठीक है, तीन प्राकृतिक संख्या हम लिए हैं, एक तीन है, एक चार है और एक पाँच है। यहाँ पे देखिए तीन और चार ये दोनों छोटा है, किससे, पाँच से, ठीक है, पाँच बड़ा है ये दोनों से। तो हम क्या करेंगे, पहले तीन का वर्ग निकालेंगे और चार का वर्ग निकालेंगे और दोनों को जोड़ेंगे। तो देखिए तीन का वर्ग प्लस चार का वर्ग कितना होगा, तीन तिया नौ प्लस चार का वर्ग होता है सोलह, तो सोलह और नौ कितना होता है, पच्चीस होता है। अब देखिए सबसे बड़ी संख्या पाँच है तो इसका वर्ग निकालिए, तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस। तो देखिए इसका वर्ग वर्ग और इसका वर्ग ये दोनों क्या है, समान है। तो इसका मतलब ये हुआ कि तीन का वर्ग प्लस चार का वर्ग इसका मान और पाँच का वर्ग इसका मान, ये दोनों का मान बराबर है। तो हम देख रहे हैं कि दो छोटी प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग बड़ी प्राकृतिक संख्या के वर्गों के बराबर है। तो अगर इस तरह से आ रहा है तो हम कहेंगे कि ये जो है तीन कौमा चार कौमा पाँच ये पाइथागोरस त्रिक है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं Pythagoras Trick. देखिए तीन चार पाँच, तीन को हम एक्स मान लेते हैं, चार को वाई मान लेते हैं और जेड को पाँच को जेड मान लेते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हम लिखे थे तीन ऐसी प्राकृतिक संख्या एक्स वाई जेड मिलती है। यहाँ पे देखिए एक्स के जगह पर तीन हम लिए थे, वाई के जगह पर चार लिए थे और जेड के जगह पे पाँच लिए थे, मिलती है ताकि एक्स का वर्ग प्लस वाई का वर्ग। तो देखिए हम एक्स और वाई ये दोनों का वर्ग निकाले थे और इसको जोड़े थे तो पच्चीस आया, बराबर होगा जेड का वर्ग। जेड का मान पाँच था तो पाँच का वर्ग निकाले तो पच्चीस आया था। ये दोनों का मान बराबर था, यानी कि ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे। ठीक है, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ था, जहाँ एक्स वाई ये दोनों छोटा होगा जेड से। देखिए एक्स वाई यानी कि तीन और चार ये दो संख्या छोटा है पाँच से, तो एक्स वाई जेड को पाइथागोरिय ट्रिक कहते हैं। यानी कि ये जो आपको दिया हुआ है ये एक पाइथागोरीय ट्रिक है, पाइथागोरस ट्रिक है। तो आप समझ गए होंगे कि पाइथागोरस ट्रिक क्या होते हैं। देखिए पाइथागोरस ट्रिक का एक और हम उदाहरण दे करके आपको समझाते हैं। जैसे मान लीजिए कि छः, आठ और दस, ये हम तीन प्राकृतिक संख्या लिखे हैं। आपको चेक करके बताना है कि ये पाइथागोरस ट्रिक है कि नहीं है। तो हम जानते हैं कि जो देखिए तीनों प्राकृतिक संख्या में सबसे दो छोटी प्राकृतिक संख्या छः और आठ है। ठीक है, तो दो जो सबसे छोटी है उसका हम क्या करेंगे कि वर्ग निकाल के दोनों को जोड़ेंगे। तो छः है तो छः का वर्ग निकालेंगे प्लस आठ है तो आठ का वर्ग निकालेंगे, तो छः का वर्ग हो जाएगा छत्तीस और आठ का वर्ग हो जाएगा चौंसठ। ठीक है, तो देखिए छत्तीस और चौंसठ ये दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सौ होगा। सौ किसका वर्ग होता है, तो दस का वर्ग होता है। तो यहाँ देखिए छः का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर ये किसके बराबर है, तो दस का स्क्वायर के बराबर है। यानी कि ये दोनों का, ये जो दोनों प्रकृति संख्या है इसका वर्गों का योग इसके वर्गों के बराबर है। तो हम कह सकते हैं कि छः, आठ और दस ये पाइथागोरस ट्रिक है। अगर इसका मान और इसका मान दोनों का बराबर नहीं आएगा तो ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं कहलाएंगे। ठीक है, अगर मान लीजिए कि दोनों को हम वर्ग करके जोड़ते इधर निन्यानवे आता, और देखिए सबसे बड़ी संख्या दस है, इसका वर्ग सौ है, इसका मतलब है कि ये दोनों बराबर नहीं है। तो जब ये दोनों बराबर नहीं है तो ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं कहलाएंगे। ठीक है, पाइथागोरस ट्रिक तभी कहलाता है जब देखिए तीन को आपको प्रकृति संख्या दिया हुआ रहेगा तो सबसे बड़ी जो प्रकृति संख्या रहेगा उसको आप अलग वर्ग निकालिएगा और बाकी जो दो छोटी प्रकृति संख्या है ये दोनों को अलग से आप वर्ग निकाल के दोनों को जोड़िएगा। अगर दोनों का मान बराबर है तो ये पाइथागोरस ट्रिक होगा, अगर नहीं है तो पाइथागोरस ट्रिक नहीं कहलाएगा। ठीक है, तो छः आठ दस ये पाइथागोरस ट्रिक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं आठ छः दस। इसमें सिर्फ जो सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या है उसको सबसे लास्ट में लिखना है, बाकी जो दो है प्राकृतिक संख्या इसको आगे पीछे लिखिएगा तो इसे कोई दिक्कत नहीं है। जो सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या है उसको लास्ट में लिखना है, उसको पहले मत लिखिएगा। तो इसी को कहते हैं पाइथागोरस ट्रिक।
ये क्या लिखा हुआ है इसको तो आप समझ गए। आगे देखिए, यहाँ नोट में हम लिखे हैं कि सबसे बड़ी संख्या यानी जेड को अंत में रखते हैं। तीन प्राकृत संख्या रहता है तो उसमें जो सबसे बड़ी प्राकृत संख्या रहेगी उसको आप सबसे लास्ट में लिखेंगे। पहले दो जो छोटी प्राकृत संख्या है उसको लिखिए, बाद में सबसे बड़ी को लिखिए। तो याद रखिएगा जेड जो है उसको सबसे अंत में हम रखते हैं। यहाँ देखिए, एक से बड़ी किसी प्राकृत संख्या m के लिए एक पाइथागोरस त्रिक निम्न है। हम जानते हैं कि एक पाइथागोरस त्रिक में तीन सदस्य होते हैं, एक्स वाई जेड तीन सदस्य है। तो फर्स्ट देखिए टू एम इस रूप में होता है, second m square minus one और third m square plus one होता है। तो इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। फर्स्ट मेंबर टू एम, दूसरा मेंबर अगर आपको निकालना हो तो एम स्क्वायर माइनस वन और तीसरा निकालना हो तो एम स्क्वायर प्लस वन। ये तीन सदस्य हैं, ठीक है, तीन मेंबर होते हैं पाइथागोरस त्रिक के, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब इस कॉन्सेप्ट को देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रथम एन विषम प्राकृत संख्याओं का योगफल बराबर होता है एन का वर्ग, ठीक है। ये क्या हम लिखे हैं इसको समझिए। देखिए, प्रथम एन विषम प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या किसको बोलते हैं, तो एक दो तीन चार पाँच इस तरह से ये सब प्राकृत संख्या है। और उसमें लिखा हुआ है कि विषम प्राकृत संख्या, यानी कि जो सम प्राकृत संख्या है उसको नहीं लिखना है, ठीक है। देखिए पाँच के बाद छः सात आठ नौ इस तरह से होता है, तो जो सम प्राकृत संख्या है उसको नहीं लिखना है। यहाँ कह रहा है कि विषम प्राकृत संख्या, तो विषम प्राकृत संख्या देखिए एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, पाँच सात नौ इस तरह से ये सब क्या है, विषम प्राकृत संख्या है। और कहेगा कि देखिए प्रथम एन विषम प्राकृत संख्या, कहने का मतलब यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच गो है, तो प्रथम पाँच विषम प्राकृत संख्या का योगफल निकालिए। कहेगा कि इसका योगफल निकालिए। देखिए एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ, कहेगा कि इसको बिना जोड़े, आपको जोड़ना भी नहीं है, और इसका योगफल कितना होगा से बताइए। तो हम देख रहे हैं कि ये क्या है, ये सब प्राकृत संख्या है और ये विषम प्राकृत संख्या है, और प्रथम विषम प्राकृत संख्या एक से शुरुआत हो रही है, ठीक है, इसलिए इसको बोलेंगे प्रथम और विषम प्राकृत संख्या। तो इसका योगफल कैसे निकाला जाता है, तो इसका योगफल निकालने के लिए एक सूत्र होता है एन स्क्वायर। एन क्या है, तो ये जितने दिए गए हैं इसको आप गिन लीजिए कि एन का मान कितना है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, एन का मान पाँच है, तो इसका योगफल निकालना है तो एन स्क्वायर निकालिए। तो एन के जगह पर लिखेंगे पाँच, तो पाँच का स्क्वायर, स्क्वायर को हिंदी में वर्ग बोलते हैं, यानी कि पाँच का वर्ग कितना होगा, पच्चीस।
तो इसका योगफल होगा पच्चीस। देखिए इसको हम जोड़े भी नहीं और इस सूत्र के माध्यम से योगफल निकाल लिए। अगर आपको नहीं विश्वास है तो इसको जोड़ के देख लीजिए। देखिए एक और तीन चार और पाँच नौ और सात सोलह और नौ पच्चीस होता है, ठीक है। तो ये सूत्र है, वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रथम एन विषम प्राकृत संख्याओं का योगफल होता है एन स्क्वायर, ठीक है। एक और हम उदाहरण दे करके आपको समझाते हैं कि ये क्या लिखा हुआ है। देखिए एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस तेरह प्लस पंद्रह, ठीक है। ये देखिए सब विषम है और प्रकृत संख्या है और प्रथम है, एक से शुरुआत हो रही है इसलिए प्रथम विषम प्रकृत संख्या है, ठीक है। और इसका योगफल निकालना है बिना जोड़े हुए, तो कैसे निकालेंगे? तो देखिए इस सूत्र का इस्तेमाल हम करेंगे। पहले तो हम एन का मान निकालेंगे कि एन का मान कितना है, तो गिनिए कितना है टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये टोटल आठ है। तो इसका योगफल निकालने के लिए एक सूत्र होता है एन स्क्वायर, तो आठ का हम स्क्वायर करेंगे, आठ का वर्ग करेंगे, तो आठ गुना आठ, अठी अठी चौंसठ, यानी कि इसका योगफल होगा चौंसठ, ठीक है। ये आंसर हो गया। देखिए इसको हम जोड़े भी नहीं और डायरेक्ट सूत्र के माध्यम से इसका योगफल निकाल लिए। अगर नहीं विश्वास है तो सभी को जोड़ के देखिए। देखिए एक और तीन चार और पाँच नौ और सात सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस और ग्यारह छत्तीस, छत्तीस और तेरह उनचास, उनचास और पंद्रह, देखिए उनचास और पंद्रह जोड़ते हैं, नौ पाँच चौदह, चार पाँच एक छः, तो देखिए सभी को जोड़े तो चौंसठ आया। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रथम एन विषम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल होता है एन स्क्वायर, इस तरह से दिया हुआ रहेगा, एन का मान निकालिएगा और योगफल का फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर, तो योगफल निकल जाएगा, ठीक है। देखिए अब कॉन्सेप्ट है कि उस संख्या का वर्ग निकालना जिसका इकाई अंक पाँच हो। तो एक हम संख्या लेते हैं जिसका इकाई अंक पाँच हो, जैसे पंद्रह, पंद्रह एक हम संख्या ले लिए हैं, इसका इकाई अंक पाँच है, तो इसका वर्ग कैसे निकालेंगे? तो देखिए वर्ग इसको निकालने के लिए दो तरीका है, या तो आप इसको पंद्रह गुना पंद्रह लिखिए, पंद्रह में पंद्रह से गुना करिए, तो पंद्रह में पंद्रह से गुना करेंगे तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा। ये तो पहली विधि है। दूसरी विधि देखिए, पंद्रह है और इसका वर्ग निकालना है, ठीक है। देखिए पंद्रह का वर्ग, वर्ग को इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं, यानी कि पंद्रह का स्क्वायर निकालना है। तो इसका स्क्वायर निकालना बहुत सिंपल है। देखिए पाँच के बाद क्या लिखा हुआ है, एक लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको देखिए एक गुना एक के बाद क्या होता है, दो होता है, ठीक है। तो दो, तो इसमें गुना करेंगे कितना होगा, तो दो में एक से गुना करेंगे दो, और ये जो पाँच है इसका वर्ग लिख दीजिए, तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, तो यहाँ पे लिख देंगे पच्चीस। तो देखिए पंद्रह का वर्ग हो गया दो सौ पच्चीस।
तो ये बहुत सिंपल है इसका निकालना। फिर एक एग्जाम्पल देते हैं, जैसे देखिए पच्चीस है और पच्चीस का वर्ग निकालना है, तो इसका इकाई अंक पाँच है, तो इसका वर्ग कैसे निकालेंगे? तो देखिए सबसे पहले ये जो आप इकाई अंक देख रहे हैं पाँच, तो इसका वर्ग कितना होता है? पच्चीस होता है, तो यहाँ पर पच्चीस लिख दीजिए। फिर देखिए बाद में कितना है? दो, तो दो गुना इसको देखिए दो के बाद कितना होता है? दो के बाद होता है तीन, तो दो को तीन से गुना कर दीजिए तो यहाँ होगा छः, द्वितीय छः, तो पच्चीस के बगल में लिख दीजिए छः, तो पच्चीस का वर्ग हो गया छः सौ पच्चीस। तो ये ट्रिक है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देते हैं, जैसे देखिए पैंतीस है और पैंतीस का वर्ग निकालना है, तो हम देख रहे हैं कि इस संख्या का इकाई अंक पाँच है, तो अगर इकाई अंक पाँच है तो इसका वर्ग निकालना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसका वर्ग लिखेंगे, तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, तो यहाँ पच्चीस लिख दिए। फिर इसके बाद देखिए कितना अंक है, तीन है, तो तीन को कितना से गुना करना है, तो तीन के बाद कितना होता है, चार होता है, तो तीन को चार से गुना करिए तो तीन चौके बारह, यहाँ पर लिख दीजिए बारह, यानी कि पैंतीस का वर्ग होगा बारह सौ पच्चीस। तो इस तरह से अगर कोई संख्या जिसका इकाई अंक पाँच हो तो इस तरह से वर्ग निकाला जाता है, ठीक है। तो अब इस कॉन्सेप्ट को देखिए ये क्या लिखा हुआ है, इसे अब समझ में आपको आएगा। यहाँ पर हम लिखें कि उस संख्या का वर्ग निकालना जिसका इकाई अंक पाँच हो, ठीक है। तो मान लेते हैं कि एक संख्या है पंद्रह जिसका इकाई अंक पाँच है और इसका वर्ग निकालना है। तो देखिए कहता है कि पहले k into k plus one निकाले। k क्या है, तो k दी गई संख्या के इकाई वाले अंक को छोड़ने पर प्राप्त संख्या है। तो इसमें देखिए, इसमें k का मान कितना होगा, तो इकाई अंक है पाँच, तो इसको छोड़ दीजिए और इसके बाद जो अंक है वो होता है k। तो पाँच को हम छोड़ दिए तो बाकी कितना है, एक है, यानी कि k का मान है एक। तो कहता है कि k into k plus one निकाले, तो हम निकालते हैं k into k plus one. तो देखिए k का मान एक इंटू k का मान एक और प्लस एक, तो एक और देखिए एक और एक दो, तो एक को दो से गुना करेंगे तो दो होगा। तो k into k plus one का मान निकाल लिए, दो आया। फिर k into k plus one का मान लिख कर दाएं तरफ पच्चीस लिख दे। देखिए इसका वर्ग निकालना है तो पहले इसका मान निकालेंगे तो दो आया है तो यहाँ दो लिखेंगे, और इसके दाहिने तरफ देखिए इधर दाहिना तरफ है और इसका इधर बायां है, दो का इधर दाहिना है और इधर बायां है, तो कहता है कि दाहिना तरफ फिर पच्चीस लिख दीजिए। तो देखिए दो सौ पच्चीस हो गया पंद्रह का वर्ग, तो वही यहाँ पे ये लिखा है। इसको एक और उदाहरण देकर के हम आपको समझाते हैं। जैसे देखिए पैंतीस है, ठीक है, इस संख्या का इकाई अंक पाँच है और इसका वर्ग निकालना है, तो पहले आपको निकालना होगा k into k plus one.
तो इसमें के का मान कितना है? तो देखिए इकाई अंक को छोड़ दीजिए, उसके बाद देखिए क्या है, तीन है, यानी के का मान है तीन। ठीक है, इकाई अंक को छोड़ देते हैं, उसके बाद जितना अंक रहता है उसको हम बोलते हैं के। तो के का मान यहाँ तीन दिया हुआ है तो तीन, फिर के प्लस वन है तो के का मान तीन है और प्लस वन, तो इसका मान निकाल रहे हैं तो तीन गुना तीन और एक चार, तीन चौके बारह। तो देखिए अगर इस संख्या का वर्ग निकालना है तो पहले k into k plus one का मान लिखिए, तो इसका मान आया है बारह, तो बारह लिखेंगे। फिर इसके दाहिने तरफ यानी कि इधर पच्चीस लिख दीजिए, तो पच्चीस लिख दिए तो पैंतीस का वर्ग होगा बारह सौ पच्चीस, ये आंसर हो गया। तो वही यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ठीक है।